काम करो ऐसा कि एक पहचान बन जाए, हर कदम ऐसा चलो कि निशान बन जाए। यहाँ जिंदगी तो हर कोई काट लेता है, जिंदगी जियो इस कदर की मिसाल बन जाए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कुंदन जायसवाल और स्वागत है आपका Sarkari Pariksha के इस daily current affairs वाले सीरीज में। दोस्तों आज भी मैं आपके साथ कुछ इंपॉर्टेंट daily current affairs और कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन डिस्कस करने वाला हूं, तो मेरे साथ बने रहिएगा वीडियो को लास्ट तक और कोशिश कीजिएगा कि जो भी इंफॉर्मेशन मैं यहाँ आपको डिलीवर कर रहा हूँ उसकी एक शॉर्ट नोट आप बना ले, जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन लगती है उसे कहीं अच्छे से नोट डाउन कर ले, ताकि जो भी आपके आने वाले एग्जाम्स है उसमें ये शॉर्ट नोट आपके लिए क्विक रिवीजन का काम कर सके। तो बिना देर किए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं हमारा आज का first important question. Who is the author of latest release book Listen to Your Heart, The London Adventure? नवीनतम विमोचन पुस्तक Listen to Your Heart, The London Adventure के लेखक कौन है? हमारे ऑप्शन है option A Kaushiki Sarkar, option B Subhashit Ratnam, option C Swapna Sanchita या ऑप्शन डी रस्किन बॉन्ड। जी, आपको यहाँ पे एक जो है बुक का नाम दिया हुआ है, बुक का नाम है Listen to Your Heart, The London Adventure और इस पुस्तक के लेखक की बात की जा रही है। तो सही जवाब देखते हैं, सही जवाब है ऑप्शन डी रस्किन बॉन्ड। जी, ये पुस्तक जो लिखी गई है वो रस्किन बॉन्ड के द्वारा लिखी गई है। ये है रस्किन बॉन्ड, ये भारत के बहुत ही फेमस राइटर में से एक हैं। बेसिकली ये जो पुस्तक की जो पब्लिशिंग की गई है वो पेंगुइन रैंडम हाउस इंडिया के द्वारा की गई है और ये जो पुस्तक की जो पब्लिशिंग की गई है ये रस्किन बॉन्ड जी के 88 बर्थ एनिवर्सरी पे ही की गई है, ठीक है। और अगर हम रस्किन बॉन्ड की बात कर ले तो ये इंडिया के फेमस चिल्ड्रन बुक ऑथर में से एक है। इनकी जो है कई सारी किताबें जो है मार्केट में अवेलेबल हो रखी है और कई सारे एग्जाम्स में जो है इनके जो है जो रचना है और इनके नाम से रिलेटेड क्वेश्चन आते रहते हैं। तो ये जो पुस्तक अभी जिसकी पब्लिशिंग हुई है ये भी जो है काफी इंपॉर्टेंट है, तो इसे भी कहीं नोट डाउन जरूर कर ले आप। बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अगला सवाल। Recently Krishna Kumar Kunnath has passed away, he was a dash. हाल ही में कृष्ण कुमार कुन्नथ का निधन हो गया है, वह एक डैश थे। मतलब कि आपको फील करना है कि वह एक क्या थे। हमारे ऑप्शन है option A actor, option B singer, option C poet या ऑप्शन डी पॉलिटिशियन। तो नाम है कृष्ण कुमार कुन्नथ। जी, और बात हो रही है उनके निधन की, जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया है, और वो एक जो है भारत के जो एक फेमस पर्सनालिटी में से एक थे। मैंने ऑप्शन आपके जो है सामने रख दिया है। अब सही जवाब बताता हूं। सही जवाब है ऑप्शन बी सिंगर। जी, कृष्ण कुमार कुन्नथ। शायद इस नाम से आप परिचित जो है बहुत कम होंगे, लेकिन के के नाम से आप ज्यादा परिचित होंगे। के के जिनकी जो बॉलीवुड के काफी जाने माने जो है ये फेमस सिंगरों में से एक थे, जिन, जो जिनका फुल नाम कृष्ण कुमार कुन्नथ था, लेकिन ये बॉलीवुड में के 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 नाम से जो है ये विख्यात थे। इनका अभी हाल ही में जो है कोलकाता में एक लाइव परफॉर्मेंस हो रही थी जिसमें ये परफॉर्म कर रहे थे, और अचानक से इनकी तबीयत बिगड़ने के कारण इनकी जो है अभी हाल ही में निधन हो गई है। इन्होंने सिर्फ जो है हिंदी लैंग्वेज में ही सॉन्ग को नहीं गाया है, बल्कि ये तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़, बंगाली और मराठी लैंग्वेज में भी ये सॉन्ग गा चुके हैं। अगर हम इनकी जो है ब्रेक की बात करें कि बॉलीवुड में इन्हें कब ब्रेक मिला था, तो एक मूवी थी हम दिल दे चुके सनम। जी, ये मूवी शायद आपने देखी होगी, सलमान खान और अजय देवगन की ये एक मूवी थी। इसमें एक सॉन्ग थी तड़प तड़प के इस दिल से आह निकलती रही। तो बेसिकली ये जो सॉन्ग थी इसके जो गायक थे वो केके ही थे, और इनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। और इन्हें जो डिबट मिला था इस सॉन्ग के थ्रू मूवीज में, वो साल था 1999। और इनका भी एक काफ़ी जो है अपना एरा रहा है, काफ़ी सारे सॉन्ग इनके फेमस हुए हैं। अगर आप इमरान हाशमी की अगर आप मूवीज़ की बात कर लो तो उनके मैक्सिमम सॉन्ग जो है केके ने ही गाया हुआ है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला सवाल। Who has been appointed as MD and CEO of National Assets Reconstruction Company Limited NARCL? National Assets Reconstruction Company Limited NARCL के एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? हमारे ऑप्शन है option A Natarajan Sundar, option B Karnam Sekar, option C Ashok Chandra या ऑप्शन डी अजीत कृष्णन नायर। जी, बात हो रही है NARCL और उसके एमडी और सीईओ की। तो आपको ऑप्शन मैंने बता दिया है, लेकिन अब मैं आपको जवाब बताता हूं कि NARCL के एमडी और सीईओ कौन बने हैं। सही जवाब है ऑप्शन ए नटराजन सुंदर। जी, यही अभी हाल ही में जो है इन्हें National Assets Reconstruction Company Limited के चेयरमैन, सीईओ और एमडी के रूप में नियुक्त किया गया है। और हम इनकी बात कर ले तो ये फॉर्मर डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर और चीफ क्रेडिट ऑफिसर भी है एसबीआई के। और ये जो है अभी हाल ही में 30 अप्रैल 2022 को इस पोस्ट से जो है रिटायर्ड हुए हैं। और अभी इन्हें जो है NARCL के एमडी और सीईओ के रूप में जो है इन्हें अपॉइंट कर लिया गया है, जहां पे ये इंडिपेंडेंट डायरेक्टर और नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन के रूप में अपनी भूमिका निभाएंगे। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला सवाल।
Indian women's shooting team won gold medal in 10 metre air rifle event, where is it organised? भारतीय महिला निशानेबाजी टीम ने 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। इसका आयोजन कहाँ किया गया है? हमारे ऑप्शन है option A Beijing China, option B New Delhi India, option C Baku Azerbaijan, option D Lima Peru. जी, भारतीय महिला निशानेबाजी टीम ने जो है वो 10 मीटर एयर राइफल में गोल्ड मेडल जीता है। और बात हो रही है कि इस चैंपियनशिप का आयोजन जो है वो कहाँ किया गया था, तो हमने ऑप्शन आपको बता दिया। सही जवाब बताते हैं। सही जवाब है ऑप्शन डी बाकू अजरबैजान, यानी इसका जो आयोजन किया जा रहा है वो बाकू अजरबैजान, यानी ये अभी जो है चल ही रहा है। और इस चैंपियनशिप में हमारी इंडियन वुमेन्स शूटिंग टीम ने जो है गोल्ड मेडल जीता है। कैटेगरी है 10 मीटर एयर राइफल, ठीक है। और ये वर्ल्ड कप 2022 है जिसका आयोजन जो है बाकू अजरबैजान में किया गया है। और अगर हम इस शूटिंग टीम की बात कर ले, इंडियन वुमेन्स शूटिंग टीम की, इनमें कौन-कौन खिलाड़ी शामिल थे जिन्होंने भारत को गोल्ड मेडल दिलाया है, तो वो थे इलावेलिन वेलारिवन और श्रेया अग्रवाल और रमिता जी ने। इन्होंने जो है भारत को जो है शूटिंग चैंपियनशिप में जो है गोल्ड मेडल दिलाया है। और ये भारत का जो है इस जो है वर्ल्ड कप 2022 में ये पहला जो है शूटिंग में गोल्ड मेडल है। और इंडिया ने इस गोल्ड मेडल को पाने के लिए डेनमार्क को 17 और 5 के डिफरेंस से हराकर ये मेडल अपने नाम किया है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला सवाल। Who has won the title of Monaco Grand Prix 2022? Monaco Grand Prix 2022 का खिताब किसने जीता है? हमारे ऑप्शन है option A Lewis Hamilton, option B Sergio Perez, option C Charles Leclerc या ऑप्शन डी मैक्स वेस्टापेन। जी, बात हो रही है मोनाको ग्रैंड प्रिक्स की 2022 की और इसके विजेता की। तो सही जवाब देखते हैं। सही जवाब है ऑप्शन बी सर्जिया पेरेज। जी, सर्जियो पेरेज जो है एक फार्मूला वन ड्राइवर हैं और इन्होंने अभी हाल ही में जो है वो मोनाको ग्रैंड प्रिक्स 2022 का खिताब अपने नाम कर लिया है और वो इस खिताब को जीतने वाले पहले मैक्सिकन ड्राइवर भी बन गए हैं इस खिताब के जीत के साथ ही। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला सवाल। Prime Minister Narendra Modi has announced how much rupees per month for basic needs under PM Cares for Children. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पीएम केयर फॉर चिल्ड्रन के तहत बुनियादी जरूरतों के लिए प्रति माह कितने रुपए की घोषणा की है? अभी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक योजना की अनाउंसमेंट की है। योजना का नाम है पीएम केयर फॉर चिल्ड्रन और इस योजना में उन्होंने जो है बच्चों के लिए जो बुनियादी जरूरतें होती हैं उसके लिए इन्होंने जो है कुछ रुपए की जो है घोषणा की है प्रति मंथ। आपके ऑप्शन है option A 2000, option B 3000 यानी कि तीन हजार रुपए, ऑप्शन सी 4000 यानी कि चार हजार रुपए, ऑप्शन डी 5000 यानी कि पांच हजार रुपए। चलिए सही जवाब देखते हैं। सही जवाब है ऑप्शन सी 4000 यानी कि चार हजार रुपए प्रति माह की घोषणा हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया है। योजना पीएम केयर फॉर चिल्ड्रेन के लिए। और ये जो आ, आ, राशि जो घोषणा की गई है ये बेसिकली जो है उन बच्चों के सपोर्ट के लिए की गई है जिनके पेरेंट्स जो है इस पैंडेमिक में जो है डेथ कर गए हैं, यानी उनके कोई पेरेंट्स नहीं है और उनको जो है शिक्षा के लिए या आगे बढ़ाने के लिए किसी तरह की अगर उन्हें सपोर्ट नहीं मिल पा रही है, उन बच्चों के लिए हमारे देश के प्रधानमंत्री ने पीएम केयर्स फॉर चिल्ड्रन की घोषणा की है। और ये जो पीएम केयर्स फॉर चिल्ड्रन की जो लॉन्चिंग की गई थी वो 29 मई 2021 को की गई थी और अभी हाल ही में इसमें जो घोषणा की गई है वो 4000 पर मंथ बेसिक नीड्स की जो है घोषणा की गई है। और साथ ही साथ बच्चों के लिए जो है फ्री ट्रीटमेंट की भी घोषणा की गई है पांच लाख तक की। ठीक है, तो ये काफी सराहनीय जो है कार्य हमारे देश के प्रधानमंत्री के द्वारा जो है किया गया है। तो इस योजना से रिलेटेड जितने भी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे दिए गए हैं उसे जरूर नोट डाउन कर ले, सवाल बन सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला सवाल। With which government agency defence ministry inks contract to procure Astra missile? रक्षा मंत्रालय ने किस सरकारी एजेंसी के साथ अस्त्र मिसाइलों की खरीद के लिए अनुबंध किया है? हमारे ऑप्शन है option A Hindustan Aeronautics Limited, option B Bharat Electronics Limited, option C Bharat Dynamics Limited या option D Astra Microwave Products Limited. जी सही जवाब देखते हैं। सही जवाब है option C Bharat Dynamics Limited. जी रक्षा मंत्रालय ने अभी हाल ही में भारत डायनेमिक्स लिमिटेड के साथ एक अनुबंध पे हस्ताक्षर किए हैं और ये जो कॉन्ट्रैक्ट डील हुआ है इसकी कुल राशि 2971 करोड़ रुपीज है। इस राशि की जो डीलिंग हुई है वो बेसिकली अस्त्र मिसाइलों के लिए की गई है। अस्त्र मिसाइल जो कि एयर टू एयर मिसाइल है, यानी कि ये हवा से हवा में मार करने वाली एक मिसाइल है। और ये जो मिसाइल जो यूज की जाएगी वो बेसिकली इंडियन एयरफोर्स और इंडियन नेवी दोनों के द्वारा जो है यूज करने के लिए इसकी डीलिंग की गई है। इस मिसाइल की जो डिजाइन और डेवलपमेंट की गई है वो डीआरडीओ के द्वारा की गई है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला सवाल।
Which has been declared the world's fastest super computer? विश्व की सबसे तेज सुपर कंप्यूटर किसे घोषित किया गया है? हमारे ऑप्शन है option A Fugaku, option B Frontier, option C Param या ऑप्शन डी सिएरा। आपको यहाँ पे जितने भी ऑप्शन दिख रहे हैं ये सारे के सारे सुपर कंप्यूटर्स है, यानी अलग-अलग देश के ये सुपर कंप्यूटर्स यहाँ पे आपको जो है ऑप्शन में दिए गए हैं। लेकिन बात हो रही है यहाँ कि विश्व की सबसे तेज सुपर कंप्यूटर घोषित की गई है, तो ऑप्शन तो चार है, आपको बताने हैं कि सबसे तेज सुपर कंप्यूटर्स इनमें से कौन है। चलिए सही जवाब देखते हैं। सही जवाब है ऑप्शन बी फ्रंटियर। जी, फ्रंटियर जो है ये यूएस के द्वारा बनाई गई एक सुपर कंप्यूटर है और इसे अभी हाल ही में विश्व की सबसे तेज सुपर कंप्यूटर का दर्जा दिया गया है। इसकी जो स्पीड मेजर की गई है, यानी इसकी जो परफॉर्मेंस नापी गई है वो 1.1 एक्साफ्लॉप्स की परफॉर्मेंस नापी गई है। इसके पहले जो ये उपाधि मिली हुई थी ये जापान के सुपर कंप्यूटर फुगाकू को दी गई हुई थी, लेकिन अभी जो फ्रंटियर्स यूएस की जो सुपर कंप्यूटर है ये जापान के सुपर कंप्यूटर फुगाकू को भी पीछे छोड़ दिया है। और ये जो सुपर कंप्यूटर फ्रंटियर ये यूएस के ओक रिज नेशनल लेबोरेटरी में कमीशन किया गया है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला सवाल। Which of the following state has won National Junior Hockey Tournament 2022? निम्नलिखित में से किस राज्य ने राष्ट्रीय जूनियर हॉकी टूर्नामेंट 2022 जीता है? हमारे ऑप्शन है option A Haryana, option B Uttar Pradesh, option C Punjab या ऑप्शन डी उत्तराखंड। जी, बात हो रही है नेशनल जूनियर हॉकी चैंपियनशिप की, यानी अभी जो है किसी एक राज्य ने इस चैंपियनशिप का खिताब अपने नाम कर लिया है। चलिए सही जवाब देखते हैं। सही जवाब है ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश। जी, भारत देश के उत्तर प्रदेश राज्य ने अभी हाल ही में नेशनल जूनियर हॉकी टूर्नामेंट 2022 का खिताब अपने नाम कर लिया है और ये खिताब इन्होंने जो है हरियाणा को हराकर अपने नाम किया है। और ये जो नेशनल जूनियर हॉकी टूर्नामेंट का जो आयोजन किया गया था ये इसका बारहवां संस्करण का आयोजन हुआ था और इसका जो आयोजन किया गया था वो तमिलनाडु के कोविलपट्टी में किया गया था। ठीक है, तो उत्तर प्रदेश की जो अगर हम टीम की बात कर ले तो इन्होंने ये नेशनल जूनियर हॉकी टूर्नामेंट पिछले साल का भी जो है इन्होंने अपने नाम कर रखा है, यानी ये उत्तर प्रदेश की दूसरी बार जीत हुई है नेशनल जूनियर हॉकी टूर्नामेंट में। तो हम कह सकते हैं कि उत्तर प्रदेश के पास जो है अब दो खिताब है नेशनल जूनियर हॉकी टूर्नामेंट का, यानी लगातार इन्होंने जो है दो बार नेशनल हॉकी जूनियर टूर्नामेंट का खिताब अपने नाम कर लिया है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला सवाल।
So our last question is, which of the following military award has been conferred on Vice Chief of Indian Navy Vice Admiral Satish Kumar N Ghormade? निम्नलिखित में से कौन सा सैन्य पुरस्कार भारतीय नौसेना के vice admiral Satish Kumar N Ghormade को प्रदान किया गया है? हमारे ऑप्शन है option A Paramvir Chakra, option B Mahavir Chakra, option C Vishisht Seva Padak या ऑप्शन डी परम विशिष्ट सेवा पदक। जी चलिए सही जवाब देखते हैं। सही जवाब है ऑप्शन डी परम विशिष्ट सेवा पदक। जी हमारे भारत देश के भारतीय नौसेना के vice chief vice admiral Satish Kumar N Ghormade को अभी हाल ही में परम विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया गया है। और ये जो सम्मान दिया गया है ये हमारे देश के राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद के द्वारा दिया गया है। अभी हाल ही में हमारे देश के राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद ने जो है तेरह परम विशिष्ट सेवा मेडल और 29 अति विशिष्ट सेवा मेडल से हमारे देश के होनहार जो है जवानों को इन्होंने सम्मानित किया है। अगर हम घोरमाड़े जी की बात कर ले तो ये हमारे देश के जो है छत्तीसवें vice chief of naval staff हैं और इससे पहले ये जो है इंटीग्रेटेड डिफेंस स्टाफ में ऑपरेशन और ट्रेनिंग के डिप्टी चीफ के रूप में ये कार्य कर चुके हैं। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के कुछ daily current affairs से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज और एडिशनल इंफॉर्मेशन। अगर आप इसकी और भी जो है इंफॉर्मेशन अच्छे से पढ़ना चाहते हैं या उसके बारे में समझना चाहते हैं तो आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट Sarkaripariksha डॉट कॉम पे विजिट कर सकते हैं। वहां पे आपको daily current affairs से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ही नहीं बल्कि वहां पे आपको वीकली न्यूज, वन लाइनर्स और डेली क्विज भी दिए जाते हैं। तो कोशिश कीजिएगा कि इस वीडियो को देखने के बाद आप Sarkaripariksha डॉट कॉम साइट को जरूर विजिट करें, क्योंकि वहां पे आपको आपके एग्जाम से रिलेटेड सारे जो है इंफॉर्मेशन अवेलेबल कराए गए हैं। अगर आप किसी भी सोशल मीडिया से जुड़े हैं, चाहे वो फेसबुक, टेलीग्राम, ट्विटर या कोई भी सोशल मीडिया है, तो हम वहाँ भी अवेलेबल है। आप हमसे वहाँ भी जुड़ सकते हैं। वहाँ भी हम अलग-अलग मोड में इंफॉर्मेशन अवेलेबल कराते रहते हैं। आप हमें वहाँ भी लाइक, फॉलो और अपने दोस्त, अपने रिलेटिव्स के साथ शेयर कर सकते हैं जो एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जो है हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है। और एक जरूरी बात कि आपको इस वीडियो के साथ-साथ जो है हमारी जो है रीट की, सीडीपी की वीडियो की सीरीज भी आनी शुरू हो गई है। तो अगर आप रीट वगैरह की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या टीईटी की तैयारी कर रहे हैं या सीटेट की तैयारी कर रहे हैं तो आप उस वीडियो सीरीज को जरूर देखें, क्योंकि वो आपके जो आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट वो वीडियो आपके लिए होने वाली है। तो उस वीडियो को भी आप मिस ना करें। साथ ही साथ हमारे साइट के द्वारा जो है लाइव क्लासेस भी जो है लिए जाते हैं, तो आप उस क्लास को भी ज्वाइन करें।
और जो है सीरीज की भी वीडियोज चलती रहती है, अलग-अलग एग्जाम की सीरीज की, और स्पॉटलाइट की वीडियोज भी हमारे साइट पे अवेलेबल है, तो आप उस वीडियो को भी जरूर देखें। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना भी ना भूलें, क्योंकि ये जो वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलेगी वो आपके इस बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ही मिलेगी। तो आप कोशिश करें कि इस बेल आइकन को एक बार ज़रूर प्रेस कर ले ताकि हमारे जो आने वाली नेक्स्ट वीडियोज है उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों अच्छे से पढ़ते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियोज में, तब तक के लिए नमस्कार।